सब्सक्राइब कीजिए technical guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
दोस्तों Xiaomi ने लॉन्च कर दिया है आज अपना नया फोन जो कि है Xiaomi Mi A1। तो आज दोस्तों आप इस वीडियो को आगे देखते रहिए, मैं आपसे इसी फोन के बारे में बात करने वाला हूं। यहां पे दोस्तों हम बात करते हैं क्या है इस फोन की स्पेसिफिकेशंस, क्या है दोस्तों इसके खास फीचर्स और मेरे अपने क्या ओपिनियन है Xiaomi के इस फोन के बारे में। दोस्तों साथ में है आपके लिए एक सरप्राइज इस वीडियो में बीच में भी छुपा हुआ, तो पूरा वीडियो देख ही लेना। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं technical guruji. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं इस Xiaomi के Mi A1 की स्पेसिफिकेशंस के बारे में। दोस्तों यहां पे अगर आपको बता दूं एकदम शॉर्ट फॉर्म में तो ये दोस्तों बिल्कुल Mi 5X की तरह ही है। यहां दोस्तों आपको मिलता है एक 5.5 इंचेस का फुल HD IPS screen, जिसको दोस्तों ऊपर लगाया गया है 2.5D curve glass, दोस्तों इनफैक्ट है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3। उसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ये जो फोन है ये आपको मिलेगा स्नैपड्रैगन 625 के साथ दोस्तों, जो कि है एक ऑक्टा कोर सीपीयू। यहाँ पे दोस्तों जीपीयू जो है वो है एड्रीनो का 506 और ये दोस्तों हमको मालूम है, हमने बहुत बार सुना है कि दोस्तों बनाया गया है 14 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी के ऊपर। दोस्तों यहाँ पे जो फोन है इसके अंदर आपको मिलती है चार जीबी की रैम, सिक्सटी फोर जीबी की स्टोरेज। आप दोस्तों कर सकते हैं इसको एक्सपैंड लगा के मेमोरी कार्ड, लेकिन दोस्तों उस केस में आप डुअल सिम को यूज नहीं कर पाएंगे। दोस्तों यहाँ पे आपको मिलता है एक हाइब्रिड सिम स्लॉट। जिसमें बैटरी है इसकी वो है तीन हजार अस्सी एम एच की, जिसको दोस्तों आप चार्ज कर पाएंगे यूएसबी टाइप सी पोर्ट के थ्रू। उसके दोस्तों यहाँ पे इस फोन में जो मेन हाईलाइट है वो है बेसिकली इसका कैमरा, जहां दोस्तों आपको मिलता है एक डुअल कैमरा का सपोर्ट, जहां पे दोस्तों इंप्लीमेंटेशन है वो है आईफोन सेवन प्लस या फिर दोस्तों वन प्लस फाइव की तरह, जहां पे दोस्तों एक जो है आपका वो है स्टैंडर्ड लेंस और दूसरा लेंस दोस्तों है वो है टेलीफोटो यूज के लिए, जहां पे आपको मिलेगा टू एक्स ऑप्टिकल जूम। दोस्तों कैमराज है वो है दोनों ही बारह मेगापिक्सल के, जहां पे जो पिक्सल साइज है वो है वन पॉइंट टू फाइव माइक्रोन का। जो प्राइमरी दोस्तों कैमरा है उसका एपर्चर है एफ टू पॉइंट टू, जो सेकेंडरी कैमरा दोस्तों जो है उसका एपर्चर है एफ टू पॉइंट सिक्स और यहां आपको मिलता है dual tone dual LED flash. दोस्तों फ्रंट कैमरा है वो है फाइव मेगापिक्सल का और यहां पे दोस्तों एपर्चर है वो है एफ टू का। दोस्तों ये तो बात है इस फोन के बेसिक चीजों के, बाकी आपको पीछे फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलता है, दोस्तों सामने मिलते हैं आपको नेविगेशन के लिए बटन्स। फोन दोस्तों आपको मिल जाता है ऊपर की तरफ में आईआर ब्लास्टर, एक तरफ है आपको सिम कार्ड का स्लॉट, एक तरफ दोस्तों यहाँ पे मिलते हैं आपको वॉल्यूम रॉकर्स, पावर बटन, दोस्तों नीचे की तरफ मिलता है USB type C port, headphone jack, primary mic और स्पीकर। और यहाँ पे दोस्तों जो फोन है वो काफी हद तक मिलता है यार दिखने में बिल्कुल एकदम आईफोन सेवन प्लस की तरह, या दोस्तों मैं कहूं तो वन प्लस फाइव की तरह। अब दोनों दोस्तों आपस में भाई भाई समझ लो आप एक चीजों को, दोस्तों डिजाइन जो है वो काफी हद तक इंस्पायर्ड एक दूसरे से। अब यहाँ पे दोस्तों इस फोन की जो एक और हाईलाइट है वो है ये कि यहाँ दोस्तों आपको मिलता है अभी एंड्रॉइड का लेटेस्ट, लेटेस्ट तो नहीं कहूंगा टेक्निकली, लेकिन दोस्तों ये जो है ये है एंड्रॉइड सेवन पॉइंट वन पॉइंट टू एंड्रॉइड नूगट, और ये दोस्तों बेस्ड है एंड्रॉइड वन प्रोग्राम के थ्रू, जहां पे दोस्तों आपको मिलेंगे आने वाले रिसेंट अपडेट्स। और यहाँ दोस्तों Xiaomi ने प्रॉमिस किया है कि आपको मिल जाएगा एंड्रॉइड ओरियो का अपडेट दो हज़ार सत्रह खत्म होने से पहले पहले। और दोस्तों कंप्लीट इंटरफेस है वो है बिल्कुल स्टॉक एंड्रॉइड, जहां पे दोस्तों कोई भी ब्लोट नहीं है। इनफैक्ट आपको यहाँ पे दोस्तों भी ऐप्स मिलती हैं Xiaomi की तरफ से, वो कोई ऐसी ऐप्स भी नहीं है, आप दोस्तों सारे गूगल की ऐप्स हैं। जो कैमरा दोस्तों ऐप है वो Xiaomi ने थोड़ा सा ट्वीक किया है, जो कि आपको स्टैंडर्ड गूगल की कैमरा ऐप मिलती है वो नहीं है, जहां पे आपको दोस्तों पोर्ट्रेट मोड वगैरह के ऑप्शंस मिलते हैं। और ये बेसिकली कंप्लीट पैकेज है इस फोन का। और दोस्तों जो प्राइस है, मेन हाईलाइट है वो है चौदह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। अब यहाँ पे ये जो फोन दोस्तों है ये मैं कहूंगा कि एक decent phone, decent as in कि मतलब ऐसा कुछ एकदम कमाल नहीं हुआ है, बिकॉज यहाँ पे ऐसी कुछ चीज नहीं है कि जो दोस्तों बाकी कंपटीशन में नहीं हो। मतलब ड्यूअल कैमरा है दोस्तों, मोटो जी फाइव एस प्लस के अंदर भी है, ऑनर सिक्स एक्स वगैरह के अंदर भी है, जो स्नैपड्रैगन सिक्स ट्वेंटी फाइव है वो दोस्तों इसी प्राइस रेंज के अंदर बहुत सारे आपको और फोन्स के अंदर भी मिल जाता है। जो बैटरी है दोस्तों वो भी अपनी है तीन हज़ार अस्सी एम एच की, जो कि जैसे कुछ ज़्यादा एकदम कमाल की नहीं है। लेकिन एंड्रॉइड वन दोस्तों जो है वो एक यहाँ पे मेजर चीज हो सकती है जहाँ पे दोस्तों आपको मिलेंगे एंड्रॉइड अपडेट्स, तो वो एक थम्सअप है। बाकी दोस्तों जो प्रेजेंटेशन था वो मैंने देखा था और यहाँ पे दोस्तों Xiaomi ने कंपेयर किया है बहुत बार इस फोन को वन प्लस फाइव से, आईफोन सेवन प्लस से, जो कि यार मुझे टेक्निकली इतना पसंद नहीं आया। मैं दोस्तों इसकी अनबॉक्सिंग अभी रिकॉर्ड नहीं कर पाया बिकॉज मैं फोन का जो बॉक्स है वो भूल गया दुबई, अभी दोस्तों आ रहा था मेलबर्न, तो दिमाग पे रहा नहीं कि मैं बॉक्स लेके आऊँ। ये जो फोन है ये भी दोस्तों इनफैक्ट मेरा नहीं है, ये है रंजीत का और बस मैंने लेके वीडियो के लिए दोस्तों काम में लिया इस फोन को। अब यहाँ पे आपसे दोस्तों मेरा सवाल ये है कि क्या आपको लगता है कि ये एक अच्छा फोन हो सकता है? मेरी नजर में अच्छा फोन हो सकता है, लेकिन दोस्तों कैमरा हमने टेस्ट किया अभी तक वो ऐसा है कि ऐसा कुछ कमाल नहीं है जैसा कि दोस्तों देखा है प्रेजेंटेशन में। एवरेज मैं कहूंगा अभी के लिए, एवरेज से थोड़ा सा ऊपर मैं कहूंगा मतलब, लेकिन कुछ ऐसा ग्राउंड ब्रेकिंग नहीं है क्योंकि मोटो जी फाइव प्लस दोस्तों जो है जी फाइव एस प्लस वहां पे मेरे को लगती है थोड़ी सी कैमरा परफॉर्मेंस में बी बेटर। बाकी देखते हैं दोस्तों यहाँ पे Xiaomi क्या करता है इस फोन के साथ में आगे चल के, आपको कितनी स्पीडी दोस्तों मिलते हैं अपडेट्स, जो मंथली सिक्योरिटी पैचेस है वो आपको मिलते हैं कि नहीं मिलते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे ये जो फोन है ये आप ले पाएंगे 12 सितंबर से, ये आपको मिलेगा दोस्तों फ्लिपकार्ट और मी डॉट कॉम पे। तो अगर आपको दोस्तों पसंद है Xiaomi का डिजाइन, Xiaomi की बिल्ड क्वालिटी, अगर दोस्तों आपको पसंद है यहाँ पे स्टॉक एंड्रॉइड, तो यहाँ पे एक अच्छा कॉम्बिनेशन है, लेकिन इंस्पायर्ड है बहुत ज्यादा आईफोन सेवन प्लस। लेकिन दोस्तों यहाँ पे आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, आपके लिए है एक छोटा सा सरप्राइज। दोस्तों सरप्राइज जो है वो है यही मी फोन। ये दोस्तों जो मेरे हाथ में है mi A1, जहां पे दोस्तों पीछे लिखा गया है बड़े ही आराम से एंड्रॉइड वन। ये दोस्तों मिलेगा आप में से किसी एक व्यूअर को। आपको करने हैं कुछ बेसिक काम दोस्तों, आपको बताना है नीचे कॉमेंट करके कि आपको इस फोन के अंदर क्या अच्छा लगा, क्या अच्छा नहीं लगा, जो प्राइस दोस्तों है वो सही है कि नहीं है, कि दोस्तों आगे क्या करना चाहिए Xiaomi को, कि अच्छा किया कि नहीं किया। आप दोस्तों दीजिए अपना फीडबैक। उसके अलावा दोस्तों आप कर दीजिए इस वीडियो को लाइक और शेयर। सब्सक्राइब करना मैंडेटरी नहीं है, अगर आप करेंगे तो अच्छी बात है। बाकी दोस्तों ये है आपके ऊपर, और ये है दोस्तों मेरा वीडियो mi A1 के ऊपर। मुझे क्या लगता है इस फोन के बारे में। और अच्छी बात है दोस्तों एंड्रॉइड वन वापस आया है, एक अच्छे फोन के साथ में आया एटलीस्ट। वरना दोस्तों पहले जो हमने फोन्स देखे थे, चाहे वो माइक्रोमैक्स का हो चाहे वो स्पाइस वगैरह का हो, वो यार एकदम बजट फोन्स थे। अभी दोस्तों एटलीस्ट हमको मालूम है कि स्टॉक एंड्रॉइड आ गया है, कम प्राइस पे आ गया है, अपडेट्स की गारंटी है गूगल की, तो देख के अच्छा लगता है। बाकी दोस्तों देखते हैं कि Xiaomi ने इस डिवाइस में जस्टिफिकेशन किया है कि नहीं किया है, वो दोस्तों बताएगा टाइम। फिलहाल की वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको कोई सलाह सुझाव हो तो नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने इस वीडियो को अभी तक लाइक शेयर नहीं किया तो लाइक भी दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके रोजाना ऐसी वीडियोस लेके आता रहता हूँ। फिलहाल के लिए इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।